असलाम अलेकुम आप सोनिया वेलकम बैक टो मैं चैनल क्या हाल चलें आप सबके आज में बहुत ही मज़े की सैलेट की रेसिपी लेकर आई हूँ जो बहुत कम इंग्रीडियंट्स के साथ बन जाता है और आप कभी भी आपको दिल करें खाने का तो आप यह इसली बना सकते है तो चलें तैयारी स्टाट करते हैं सैलेट बनाने के लिए 3 ग्रीन अनियन्स चाहिए होगी सबस पत्तों वाली प्यास 9 ग्रेप टोमेटोस 1 ग्रेप ब्लैक ओलिफ 1 लेमन जूस 1 टी स्पून फैटा चीज यह आप जितनी पिचाई यूज कर सकते हैं हाफ एवाकाडो स्वीट कॉर्ण 3-4 टेबल स्पून हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर हाफ टी स्पून नमक नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से यूज कर सकते हैं ग्रीन अनियन लिए इसको इस तरह से कट कर ले इस तरह छोड़ छोड़ पीसिस पर नाले निये इसके इसको इस बॉल में डाल देंगे इस तरह से 3-4 टेबल स्पून स्वीट कॉर्ण वन फ्रेश एवाकॉडो इसको इस तरह से हाफ डालना है तो ऐसे कट कर लेंगी हूँ कर दो एफ दो जारा आधे इसको ऑनागा मैं ऑना है एक्राद का दो ख कर दोड़को बार दोड़को इस तरह से कुट को हमएब पीज़ देगा कर दो कि एसको कुट कर दोड़को 3-5 पीज़वाब ब्लैक ओलेफ्स ग्रेप ट्मेटोस भी सिना से कट करने है इस तरह से इसमें बॉल में डाल देना चीज डाल देनी है लेमन जूस नमक काली मेच पाउडर बिन सब चीजों को अच्छे से मिक्स करने बहुत ही मज़ेकी और हेल्दी सैलट रेडी है बहुत ही मज़ेकी और हेल्दी सैलट रेडी है आप इसको जरूर बनाएं ट्राइ करें आपने देखा कि बहुत कम चीजों से भी इतने मज़ेकी तैयार हो जाती है और आप अपनी फीड़बेक जो है मुझे कॉमेंट में जरूर दें और मेरे चैनल अगर आपको पसंद आता है तो इसको सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को फ्रेंड्स के साथ शेयर करें थैंक्स पॉर वाचिंग अल्ला हाफेज